नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि सर मार्केट के अंदर nifty और bank nifty को अगर हम ट्रेड करें मंडे के दिन तो क्या हो सकता है और कैसे हम ट्रेड कर सकते हैं, मार्केट अगर गिरा तो कितना गिर सकता है, उसके रिगार्डिंग थोड़ा जानकारी दें। इसलिए मैं आज पूरी एक वीडियो बना रहा हूं जिसके माध्यम से मैं nifty और bank nifty में ट्रेडिंग करने का आपको तरीका बताऊंगा और मार्केट के अंदर गिरावट अगर आती है तो आप इजीली मार्केट में पैसा बना सकते हैं। तो साहब ये बात तो पक्की है कि मार्केट के अंदर गिरावट आने वाली है मंडे के दिन। अगर आपने पुट बाय कर रखी है तो ये बात पक्की है कि आप लाखों रुपए बनाने वाले हो, ठीक है, क्योंकि मौका फिर से यहाँ पर आ गया है पैसा बनाने का मार्केट के अंदर। तो यहाँ पर देखिएगा, मैं आपको कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस बता दूं जिनसे अगर मार्केट अगर ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली आपको पैसा मिलना ही मिलना है। तो सबसे पहले बात कर लेता हूं nifty के रिगार्डिंग। तो nifty देखिएगा, यहां पर nifty का अगर हम चाल देखते हैं तो nifty की चाल जो चल रही है वो आप देख सकते हैं, मार्केट यहां से ऊपर गया, फिर नीचे आया, इसके बाद फिर क्या हुआ, मार्केट फिर से ऊपर गया, फिर नीचे आया, इसके बाद फिर से मार्केट क्या किया, मार्केट फिर से ऊपर गया। ये देखिएगा, तो मार्केट का जो साहब ट्रेंड चल रहा है वो आपने अगर नोट किया हो तो मार्केट क्या हुआ, ऊपर इसका हाई अगर देखें, इसके बाद नीचे गया, फिर यहाँ ही देखें, फिर नीचे गया, इसके पर हाई कम होता चला गया। और यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर डोजी बना था। अगर आप डोजी के बारे में जानते हो तो डोजी एक ऐसा कैंडल होता है जिसके माध्यम से पता चलता है कि मार्केट रिवर्स होने वाला है। और यहाँ पर देखिए, रिवर्स होने के लिए फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर आपको यहाँ पर एक कैंडल बनी थी, उसके अंदर आपको बिल्कुल क्लियरली दिखाई दिया था कि मार्केट गिरेगा। अब लेकिन अगर बात करूं तो आपको पता होगा कि कोरोना का कहर फिर से इंडिया के अंदर छा रहा है और लगातार यहाँ पर भैया इंडिया के अंदर मरीज बढ़ते जा रहे हैं, जिस वजह से बहुत सारी जगह लॉकडाउन लग चुका है और भाई हो सकता है कि बहुत सारी जगह लॉकडाउन लग जाए। इस वजह से मार्केट के अंदर फिर से आपको गिरावट देखने वाली है, यानी कि मार्केट फिर से गिरेगा। और मार्केट कितना गिरेगा तो बता देता हूं। तो साहब मुझे जो लगता है मार्केट की ये वाली कैंडल आपको बनती हुई दिखाई देगी मंडे के दिन। अब भाई बहुत से लोग बोलेंगे भाई ऐसा क्यों, तो बता दूं कि मार्केट की एक लंबी कैंडल अगर चेक करूं ना साहब, लंबा सपोर्ट मार्केट का वो यहां पर है इस कैंडल पे, और इस कैंडल का लोअर पॉइंट अगर आप चेक करेंगे देखिएगा 14,490 का आपका ये लोअर पॉइंट है, आप यहां पर चेक कर सकते हैं। यानी कि 14,893 मार्केट चल रहा है, तो यहां पर जब ओपन होगा तो कुछ ओपनिंग इस तरह से आपकी होने वाली है ये। तो अगर यहां पर मार्केट रुक गया तो भाई अच्छी बात है कि मार्केट कम गिरेगा, लेकिन अगर यहां पर मार्केट नहीं रुका तो मार्केट कुछ इस तरह की लंबी कैंडल आपको बना के दे सकता है। यानी कि आपका जो फर्स्ट टारगेट रहने वाला है वो लगभग 14,500 का रहेगा।
और चौदह पाँच सौ अगर ब्रेक होता है तो मार्केट लगभग चौदह दो सौ तक जाएगा। ये आपको यहाँ पर इसके अनुसार ट्रेड करना है मंडे के दिन, यानी कि ये बात पक्की हो चुकी है कि मार्केट गिरेगा, लेकिन कितना गिरेगा उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। यानी कि प्रॉफिट बुकिंग आपको कहाँ पर करनी है वो बात मैंने आपको बताई है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं किसके तरफ, bank nifty की तरफ। तो bank nifty यहाँ पर देखेगा सर, यहाँ पर भी देखेगा मार्केट के अंदर काफी ज्यादा गिरावट का माहौल रहा है। और ये तो सर पहले ही आपको दिखाई दे रहा है कि मार्केट टोटल यहाँ पर डाउन ट्रेंड में दिखाई दे रहा है, तो यानी कि गिरावट तो पक्की है। अब bank nifty गिरा तो bank nifty के अंदर जो गिरावट रहेगी भाई, पहले मुझे यहाँ तक लगती है इकतीस हजार तक। अगर इकतीस हजार अगर ब्रेक होता है तो मार्केट लगभग तीस हजार के आसपास भी आ सकता है। तो एक यहाँ पर भी एक बड़ी कैंडल आपको गिरती हुई दिखाई देगी, यहाँ पर आप देखिएगा ये आपका इकतीस हजार का पहला लेवल है। ये अगर ब्रेक होता है और मार्केट नीचे गिरता है तो लगभग मुझे लगता है मार्केट तीस हजार तक आ सकता है। तो यहाँ पर bank nifty के अंदर आपका पहला टारगेट रहेगा इकतीस हजार का और सेकंड टारगेट आपका तीस हजार दो सौ के आसपास तक रह सकता है, ठीक है। तो ये आपके मंडे के दिन गिरावट के संकेत हैं जो कि आपको बिल्कुल यहाँ पर ट्रेड करके पैसा बना लेना है। अब यहाँ पर यह बात आती सर, ये तो हमें पता चल गया कि मार्केट के अंदर गिरावट आएगी और यहाँ ट्रेड हम करेंगे कि नहीं कर पाएंगे वो कैसे हमें पता चलेगा। तो एक चीज बता दूं आपको, अगर आपको मंडे के दिन ट्रेडिंग करके पैसा बनाना है मार्केट के अंदर, एक सिंपल सा फंडा जान लीजिए और इस फंडे के अंदर आप इजीली मार्केट से पैसा अर्न कर सकते हो। बिल्कुल बहुत ही आसान तरीका मैं बताऊंगा आपको। पास में अगर ट्रेडिंग नहीं भी है, आपने आपके पास अगर पुट ऑप्शन बाय नहीं किया है या bank nifty सेल नहीं किया है तो भी आप पैसा बना सकते हैं। वो कैसे बना सकते हैं वो आपको बता देता हूं। सिंपल सर आपको करना क्या, मैं आपको देखिए चार्ट ओपन कर लेता हूं। यहाँ पर मैं मैं सबसे पहला तरीका बताना चाहता हूं bank nifty के लिए। अगर आप bank nifty में ट्रेडिंग करके पैसा बनाना चाहते हो उसके लिए तरीका देख लीजिएगा। आप पहली बात तो यहाँ पर करना क्या, हमें पुट ऑप्शन के अंदर ट्रेड करना है, यानी कि bank nifty डायरेक्ट आप ट्रेड करने जाओगे आपको मार्जिन ज्यादा लगेगा, लेकिन अगर पुट में काम करोगे मार्जिन कम लगेगा। तो कौन सा पुट आपको ट्रेड करना है आपको बता दूं, आपको इकतीस हजार वाला पुट ऑप्शन ट्रेड करना है। अब ट्रेड कैसे करें तो बता देता हूं। मार्केट जब ओपन होता है तो कितने में ओपन होता है, नौ पंद्रह पे। इसके पहले आपका क्या होता है, प्री ओपनिंग सेशन होता है नौ बजे का, ठीक है। इसको बात को बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल प्यार से समझिएगा साहब, क्योंकि ये आपको एक चीज पैसा बना के देखी जाएगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन हुआ। अब नौ पंद्रह पे जैसे मार्केट ओपन होगा आपको करना क्या है, नौ पंद्रह मतलब कि नौ बजे तो आपको कुछ नहीं करना, बस मार्केट को देखते रहना कि मार्केट कितना गिरा है। अब क्या होता है, नौ बज के पांच मिनट से आपका मार्केट में ऑर्डर लेना चालू कर देता है मार्केट, यानी कि आप इसमें ट्रेडिंग करेंगे तो ट्रेड आपका होगा नहीं, लेकिन आपका ऑर्डर वहां पर मार्केट ले लेगा, यानी उसको बोलते हैं हम प्री ओपनिंग सेशन बोलते हैं। तो नौ बज के आठ मिनट तक आपके ऑर्डर आप यहां पर लगा सकते हो, ठीक है। इस बात को बारीकी समझिएगा। तो आपको करना क्या है, नौ बज के नौ बज के आठ मिनट तक आपको आपका ऑर्डर लगा देना है। ऑर्डर कैसे लगाना बता देता हूं। अभी देखिए एलटीपी कितनी आपकी अट्ठासी रुपए की एलटीपी है। तो आपको करना ही होगा, आपको जो ऑर्डर लगाना है मार्केट में वो ऑर्डर लगाया जाता है। आप ऑर्डर जो लगाओगे वो ए ओ एम ओ ऑर्डर कहलाएगा, आफ्टर मार्केट ऑर्डर। लेकिन आपको वहां पर ऑर्डर जो लगाया जाएगा उसमें आपको ये करना है कि दो ऑर्डर होते हैं मार्केट के अंदर, एक होता है मार्केट ऑर्डर, एक होता है लिमिट ऑर्डर। तो आपको यहाँ पर मार्केट ऑर्डर लगाना है। आपका कोई सा भी डीमेट अकाउंट हो वहां पर आपको मार्केट ऑर्डर लगाना है, आपको लिमिट ऑर्डर नहीं लगाना है, ठीक है। पहली चीज तो ये हो गई। अगर मार्केट ऑर्डर नहीं लग रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पर अट्ठाईस रुपए के प्राइस है तो आपको लगाना पड़ेगा पुट बाय। कितने से आप ऑर्डर डालो बाय 150, ठीक है। यानी मार्केट अट्ठाईस चल रहा है लेकिन हम ऑर्डर आगे आगे का डाल रहे हैं, हम डाल रहे हैं 150 में हम बाय कर रहे हैं। यानी कि अगर मार्केट ओपनिंग गैप भी अगर देता है तो भी आपका ऑर्डर वहां पर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि मार्केट 150 से ओपन होगा तो यहां 200 का डालो, 300 का ऑर्डर डालो, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, जहां से भी मार्केट ओपन होगा, अब सपोज कीजिए मार्केट ओपन हुआ कितने से, 120 से या 130 से मान के चलो, आपका मतलब पुट ऑप्शन 88 से ओपन ना होके 130 से अगर ओपन हुआ तो क्या होगा, जो भी ओपनिंग प्राइस होगी उस पर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब भले ही आपने यहाँ पर 250 का ऑर्डर लगाया, 250 का भले ही, लेकिन आपका जिस प्राइस पे मार्केट ओपन होता है उस प्राइस पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब यहां से अगर पुट ऑप्शन ऊपर भागने लगा, दो ढाई सौ तीन सौ अगर हो गया तो मुनाफा किसका है, ये आपकी जेब में जाएगा मुनाफा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इस तरह से आपको ऑर्डर लगाना है, यानी कि आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि 9:05 से लेकर और 9:07 तक आपका ऑर्डर लग जाना चाहिए, क्योंकि 9:08 का वेट मत कीजिएगा। इस 2 मिनट के अंदर आप लाखों रुपए बना सकते हैं। और इस चीज को आप बिल्कुल कान खोल के सुन लो साहब, मंडे के अंदर मार्केट गिरने वाला है, बहुत तेज गिरेगा, इसलिए आपको ये ट्रिक बता रहा हूं, इसको आपको फॉलो करना है, ठीक है। अगर यही काम nifty के अंदर करना चाहो कर सकते हो। nifty फ्यूचर भी आप मतलब पहले ऑर्डर लगा के नौ पंद्रह, नौ पाँच से लेकर नौ सात के बीच में ऑर्डर लगा के उसको सेल कर सकते हो। banknifty फ्यूचर को भी आप सेल कर सकते हो और इस तरह आप पुट ऑप्शन को भी बाय कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा फंडा मैंने आपको बताया है, इस वजह से आप लाखों रुपए एक दिन के अंदर, एक ट्रेडिंग सेशन के अंदर कमा सकते हो।
ठीक है, तो आशा करता हूं दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.